Good morning to all my dear students. आज की हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे आपकी व्याकरण की पाठ्य पुस्तक से पाठ दस अर्थात चैप्टर टेन क्रिया। तो सबसे पहले हम ये जानेंगे क्रिया किसे कहते हैं। कोई भी काम करने वाले शब्दों को क्रिया कहते हैं, या फिर जिन शब्दों से हमें किसी काम के करने या होने का पता चले वे शब्द क्रिया कहलाते हैं। कुछ काम ऐसे होते हैं जिन्हें हम करते हैं, पर कुछ काम ऐसे होते हैं जो स्वयं होते हैं। दोनों ही क्रिया कहलाते हैं। दिए गए चित्र में आप देख सकते हैं कि कौन-कौन सी क्रियाएं हो रही हैं। जैसे यहाँ पर एक बच्ची गाने सुन रही है, डांस कर रही है, यहाँ दादी जी कहानी सुना रही हैं, दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं। तो ये सभी क्रियाएं कर रहे हैं। दादाजी पढ़ने का काम कर रहे हैं, दादी कहानी सुनाने का काम कर रही हैं और बच्चे सुनने का काम कर रहे हैं। साथ ही साथ कुत्ता है, वो बॉल से खेलने का काम कर रहा है। इसी के साथ साथ यहाँ पर कुछ वाक्य दिए गए हैं जिसमें हमें चित्र के आधार पर बताना है कि कौन क्या-क्या कर रहा है। जैसे नेहा क्या कर रही है, तो हमने ऊपर चित्र में देखा था कि नेहा नाच रही है, डांस करने का काम कर रही है, तो हम लिखेंगे नेहा नाच रही है। उसके बाद कुत्ता क्या कर रहा है, तो देखिए हमने चित्र में देखा था कुत्ता बॉल से खेल रहा है। दादाजी क्या कर रहे हैं, दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं, तो हम यहाँ पर लिखेंगे दादाजी अखबार पढ़ रहे हैं। दादी क्या कर रही हैं, दादी बच्चों को कहानी सुना रही हैं, तो हम लिखेंगे कि कहानी सुना रही हैं। तो ये चित्र के अनुसार सभी की क्रियाएं हैं। अब कुछ क्रियाएं जो होती हैं वो अपने आप होती हैं, जैसे उनको कोई करता नहीं है, जैसे बारिश का होना, नदी का बहना, हवा का चलना, तूफान आना, सर्दी होना, ये सभी क्रियाएं स्वतः होती हैं, इन्हें कोई करता नहीं है। बाकी कुछ क्रियाएं हम सभी लोग करते हैं और हम सभी लोग पूरा दिन कुछ ना कुछ करते रहते हैं। क्रिया का अपना महत्व होता है क्योंकि बिना क्रिया के कोई भी वाक्य पूरा नहीं होता है।
हम दिन भर कुछ ना कुछ करते, हर संज्ञा मतलब नेमिंग वर्ड जैसे चाहे ह्यूमन बीइंग ओनली, निर्जीव वस्तुएँ नहीं, यानी नॉन लिविंग थिंग्स नहीं, जितनी भी लिविंग थिंग्स हैं वो कोई ना कोई क्रिया ज़रूर करती रहती हैं। जैसे मैं पढ़ाने का काम कर रही हूँ, आप लोग पढ़ने का काम कर रहे हैं, खाना खाना, खेलना, हंसना, रोना, उठना, बैठना, ये सभी क्रिया शब्द होते हैं और इन सभी को हमारे सबके द्वारा किया जाता है। तो ये थे हमारे क्रिया की परिभाषा और क्रिया बताने वाले शब्द। अब उन्हीं के आधार पर हम अभ्यास को भी हल करेंगे। पहला प्रश्न है, दिए गए क्रिया शब्दों में सही का निशान लगाइए। तो देखिए यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं जिनमें जो क्रिया शब्द हैं उन्हीं पे निशान लगाना है। जैसे घूमना, तो घूमना एक क्रिया है। कपड़ा क्रिया शब्द नहीं है, कपड़ा संज्ञा है। चलना, रोना, पढ़ना, लिखना, खेलना, सुनना और हंसना, तो ये थे क्रिया शब्द। अगला प्रश्न है, चित्र देखकर वाक्य पूरे कीजिए। जैसे यहाँ पर कुत्ते का चित्र दिया है तो कुत्ता भौंकने की क्रिया कर रहा है, तो कुत्ता भौंक रहा है। रोहन पुस्तक पढ़ रहा है, तो रोहन पढ़ने की क्रिया कर रहा है, इसलिए रोहन पुस्तक पढ़ रहा है। सूरज, सूरज सुबह उगता है, क्योंकि सूरज उगने का काम कर रहा है तो सूरज सुबह उगता है। यहाँ पर हमने उग रहा है इसलिए नहीं लिखा क्योंकि सूरज का रोज का काम है सुबह उगना, इसलिए हम लिखेंगे सूरज सुबह उगता है। अगला प्रश्न है, तारे चमक रहे हैं, तारे चमकने का काम करते हैं तो हम लिखेंगे चमक रहे हैं। तो ये चित्र के अनुसार उनकी क्रियाएं भरकर हमने वाक्यों को पूरा किया। अगला प्रश्न है, कोष्टक में सही क्रिया शब्द छांटकर वाक्य पूरे कीजिए। यहाँ पर कुछ क्रियाएं दी गई हैं लेकिन हमें उनका सही शब्द लिखकर वाक्य पूरे करना है। जैसे नानी जी कहानी, क्योंकि नानी फीमेल है, स्त्रीलिंग है, इसलिए सुनाती हैं, सुनाता नहीं आएगा। मैं रोज़ एक गिलास दूध पीता हूँ, क्योंकि अगर गर्ल्स हैं तो वो पीती लिख सकते हैं, लेकिन हमारे पास यहाँ पर ऑप्शन में पीता और पीते दिया है तो मैं के साथ पीता आता है, क्योंकि हम ऐसा नहीं लिख सकते मैं रोज़ एक गिलास दूध पीते हैं, तो वह गलत हो जाएगा। अगर वहाँ पर होगा हम, तो हम लिख सकते हैं पीते, हम रोज़ एक गिलास दूध पीते हैं।
लेकिन मैं शब्द के लिए पीता हूँ। मैं घर का खाना खाता हूँ। मेरे पिताजी अखबार पढ़ते हैं। कुत्ता घर की रखवाली करता है। आज तेज़ धूप निकल रही है। तो इस तरह से हम क्रिया के सही शब्द चुनकर उनको हम लिखेंगे और वाक्यों को पूरा करेंगे। अगला प्रश्न है, संज्ञा को उसकी सही क्रिया के साथ मिलाइए। देखिए, इस तरफ़ जो भी दिए गए हैं वो सभी संज्ञा शब्द हैं और इस तरफ़ ये सभी क्रिया शब्द हैं यहाँ पर। तो देखिए, बिल्ली, जैसे बिल्ली दूध पी रही है, लड़की खेल रही है, बंदर नाच रहा है, धोबी कपड़े धो रहा है, गाय घास खा रही है, रमन स्कूल जा रहा है। तो इस तरह से हम संज्ञा शब्दों के साथ उनकी सही क्रिया को मिलाएँगे। अगला प्रश्न है आपका गतिविधि। तो यहाँ पर लिखा है कि आप जो भी काम करते हैं उसे उदाहरण के अनुसार लिखिए। उदाहरण जैसे लिखना, यहाँ पे एक बताया गया है कि लिखना, आप दूसरे लिख सकते हैं कार्य, पढ़ना, सोना, उठना, खेलना, खाना, ये सभी क्रियाएँ आप करते हैं तो आपको यहाँ पर क्रियाएँ आपके अनुसार लिखनी है। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आज के पाठ में हमने क्रिया से संबंधित सभी शब्दों को सीखा, क्रिया से क्रिया लिखकर किस तरह से वाक्य पूरे करते हैं वह भी सीखा। तो आज की कक्षा में बस इतना ही। अगली कक्षा में फिर हम एक नए पाठ के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए घर पर रहिए, स्वस्थ रहिए और सुरक्षित रहिए। धन्यवाद।